ओ back guys 62 players join हो चुके हैं। हमारा सेकंड मैच आज का MIRAMAR होने वाला पहला मैच जो कि अपोलो ने जीता था। हाँ अपोलो यहाँ रही सिक्सटीन नंबर स्लॉट पे। अपोलो ने काफ़ी किल्स के साथ उठाया। ये पिछला, पहला, पिछला मैच जो हुआ था जीता है। इसके एम के पूरे प्लेयर्स आ चुके हैं। I S के भी पूरे प्लेयर्स अभी तक नहीं आए, एक प्लेयर बाकी है इनका। और धीरे धीरे प्लेयर्स ज्वाइन हो रहे हैं। ओजी के फुल स्क्वाड आ चुकी है, एस की भी फुल स्क्वाड आ चुकी है, साइनाइट की भी फुल स्क्वाड आ चुकी है। और I think sixty six players join हो चुके हैं। अभी कुछ थिंक एक मिनट में I think चालू हो जाएगा। पूरे सिक्सटी सिक्स प्लेयर्स ज्वाइन किए। ये मैप MIRAMAR होने वाला है, काफ़ी बड़ा मैप है। तो सिक्सटी सेवन प्लेयर्स ज्वाइन हो चुके हैं। कुछ ही समय में ये मैच शुरू होगा। आई सी वाई का एक बंदा I think नहीं आया है, या फिर ट्राइब से स्क्वाड खेलेंगे। पिछली बार तो लियो की टीम जो डेल्टा है और डेथ एक्स जो भी नाम हो, इन्होंने ट्राइब से स्क्वाड ही खेला था, अच्छा खेला था इन्होंने भी। अपोलो ने तो काफ़ी अच्छा पिछली बार तहलका मचा दिया था पूरे रंगल में, एकदम अपने ही नाम के डंका बजवाए थे, काफ़ी अच्छा खेला था इन्होंने। अब इस मैच का देखेंगे, ये नए शुरू से सीरीज से मैच शुरू होगा। तो ये मैच बिल्कुल अलग है, नया मैप, नए बंदे। तो हर रात चांदनी रात नहीं होती। मैच शुरू हो चुका है। I think seventy players join किए थे। I think seventy players join किए थे। खुल जाए भाई, क्यों नहीं खुलता यार। टीम वन भी फुल स्क्वाड के साथ, टीम टू भी full squad, team four solo versus squad, team five full, team six full, team seven duo, team eight full, team ten भी फुल है, टीम इलेवन भी फुल है, टीम फिफ्टीन भी फुल है, टीम सिक्सटीन भी फुल है, team seventeen full, team eighteen trio, team nineteen full, team twenty full, team twenty one भी full, team twenty two duo versus squad, team twenty three trio और टीम ट्वेंटी फोर फुल है। तो मैं बता दूँ, ये रही teams. Team twenty four sixty seven players join कर चुके हैं। MIRAMAR मैप है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का खेल।
आ, तो मैं बता दूँ प्लेन पाथ जो है आ, बिल्कुल बीचों बीच जा रहा है तो ऐसा नहीं है कि बंदे बटेंगे इसमें ज़रूर। जैसे पिछली बार जो हुआ था दोनों आइलैंड्स हुआ, लेकिन इस बार सिर्फ़ एक आइलैंड से जा रहा है, पीछे नीचे वाला आइलैंड बिल्कुल खाली रह जाएगा, जो प्रिजन साइट है, लॉस वेगास है, तो बीचों बीच से जा रहा है, मतलब यानी कि बंदे मूव कर सकते हैं दोनों तरफ़, ऊपर नीचे दोनों तरफ़ मूव करेंगे, लेकिन एक जो नीचे वाला आइलैंड है वो खाली रहेगा। यदि या फिर कोई कार से व्हीकल से जाना चाहे तो जाएगा ज़रूर, लेकिन वो बहुत टाइम टेकिंग होगा, नीचे जाएंगे फिर ऊपर आना अगर जोन उनके फेवर में नहीं बना तो आ, उनके लिए घाटे की सौदा हो जाएगा। तो टीम एट जो है मूव कर रही है, I think Al Azhar की तरफ़ मूव कर रही है, और टीम सिक्सटीन भी I think water treatment या फिर पैट्रॉन की तरफ़ जाएगी। टीम टेन भी, टीम टू और टीम सिक्सटीन I think एक साथ ना मूव करे। टीम वन भी कूद चुकी है। तो अभी तक तो जहाँ तक मैं देख रहा हूँ अभी तक जितनी भी टीम्स कूदी हैं सिर्फ ऊपर की तरफ मूव कर रही हैं। टीम वन और इनके साथ एक और टीम है टीम सेवन है, टीम सेवन टीम इलेवन नीचे की तरफ मूव कर रही हैं, यानी कि आधा आप देखेंगे तो आधा पार्ट की टीम ऊपर मूव की है और आधी पार्ट की तरफ नीचे, मतलब इम्पाला कह लें और लेबिंडिटा कह लें, लॉस लिनोस भी आधा खाली मेरे को लग रहा है जाने जा, जाने वाला है। इम्पाला जो कि बहुत पूरा खाली जाने वाला है, ये वो थोड़ी सी आश्चर्यचकित वाली बात थी। और यहाँ पे देखें कितनी टीम यहाँ पे ड्रॉप ली है भाई, यहाँ पे भाई क्या है, क्या स्कैम हो रहा है यहाँ। Team seven, team eleven, team seventeen, तीन तीन टीम एक पास लैंड की है भाई, स्कैम हो गया ये तो। इस टीम सेवन, टीम वाइपर ने टीम सेवन के स्काउट कर लिया है, उस पर फायर भी दिया थोड़ा सा। टीम सेवन जो है डुओ खेल रही है। तो टीम इलेवन, टीम सेवनटीन और टीम सेवन पास पास है, लेकिन टीम इलेवन और टीम सेवन जो है इंगेज हो सकती है बिल्कुल पास, लेकिन टीम सेवन जो है डुओ से स्क्वाड है और टीम इलेवन फुल स्क्वाड के साथ है। उनके पास भी देखते हैं टीम सेवन के पास क्या क्या मिल चुका है। और क्या है, लूट के नाम पे एक डेजर्ट ईगल है, I think एक एम सिक्सटीन भी मिल चुका है, एक सेकंड लेवल का बैग है और पांच बैंडेज है। और टीम सेवनटीन, टीम इलेवन और टीम सेवनटीन को देखते हैं, टीम सेवनटीन भी बिल्कुल पास में ही है और टीम सेवनटीन के पास लूट एक पिस्टल है और टीम इनके सेवनटीन के फ्लैश एलन के पास जो उजी है, स्प्रे दे रहे हैं एक बंदे को, I think knock कर दिया। टी ट्वेंटी राज नॉक हो चुके हैं। टी ट्वेंटी राज नहीं फोर्थ जो सोलो वर्सेस स्क्वाड खेला था वो खत्म हो चुका है, एक एक किल पूरी कंफर्म हो चुकी है फ्लैश एलन की टीम सेवनटीन के बंदे के पास। टीम इलेवन, टीम सेवनटीन और टीम सेवन बिल्कुल पास पास है, टीम इलेवन और टीम सेवनटीन बिल्कुल सामने सामने है। फ्लैश एलन के पास एक किल हो चुका है और लूट के नाम पे सिर्फ उजी है। और इनके बंदों के पास लूट देख लेते हैं, ए के एम है, सेकंड लेवल का हेलमेट है, वेस्ट नहीं है इनके पास, और दोनों I think ए के एम है, हाँ दोनों ए के एम है। और डेल्टा वाई टी शॉटगन यानी वन नाइन्टी फोर है, first level helmet, second level vest, ten bandage के साथ यहाँ पे हैं। और टीम इलेवन के पास लूट देख लेते हैं, U M P four X के साथ है इनके पास, वाइपर के पास जो वाइपर के पास भी शॉटगन अब उसको उजी से चेंज किया है और साथ में यूएमपी है। और सैजल के पास देख लेते हैं, अरे डेमन के पास भी U M P forty five है और स्कारल है, साथ में सेकंड लेवल की लूट हो चुकी है हेल्थ किट के नाम पे मतलब कुछ नहीं है। टीम से, और इनके पास भी एक यूएमपी है और एम फोर सिक्सटीन है, साथ में सेकंड लेवल की लूट हो चुकी है, सेकंड लेवल का वेस्ट हल्का सा डैमेज है इनका। अब टीम सेवन की तरफ़ बढ़ते हैं क्योंकि ये भी यहीं पे उतरी है और टीम सेवन का एक बंदा आई थिंक बहुत लिट था, इनके पास भी हेलमेट वेस्ट तो नहीं है लेकिन एम फोर है, साथ में लेज़र साइट लगी हुई है दस बैंडेज के साथ। और इनका दूसरा बंदा देख लेते हैं, ये भी काफ़ी आधा डैमेज हो चुका है। आ, इनके पास भी कुछ ज़्यादा लूट है नहीं, एम सिक्सटीन और एक टॉमी गन है इनके पास, साथ में फ़र्स्ट लेवल की आई थिंक हेलमेट है, वेस्ट नहीं है। तो यहाँ पे टीम सेवनटीन ये स्मोक करके आई थिंक निकला था। Team eleven, team seventeen, team seven, मतलब इन्होंने अभी तक फाइट नहीं ले ली। यहाँ पे बस एक टीम फोर आई थी, वो फाइट हुआ है था, ख़त्म हो चुके हैं। मतलब टीम इलेवन, टीम सेवनटीन और टीम सेवन तीनों ने बैकअप कर लिया है। फाइट लेने के मूड में नहीं है क्योंकि किसी के पास भी इतनी अच्छी खासी लूट नहीं थी किसी पर रस कर सकें। टीम सेवन का एक बंदा डैमेज है और टीम इलेवन के दो बंदे डैमेज है, हेल्थ नहीं इनके पास की, और टीम सेवनटीन का भी एक बंदा डैमेज है, मतलब कि तो यहाँ पे फाइट होने की चांसेस कम हुई, किसी के पास भी अच्छी खासी लूट नहीं है कि वो रश करके खेल सके। अब आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे कहीं इंगेज हो चुकी है टीम नाइनटीन के पास चलते हैं। Team nineteen, team nineteen, team nineteen, team nineteen, हाँ टीम नाइनटीन किसी से इंगेज हुई थी आई थिंक. टीम नाइनटीन और टीम एटीन बिल्कुल पास पास ही है, इंगेज होने के फुल चा, फुल चांसेस है। टीम फिफ्टीन भी पास है, टीम इन नाइनटीन का एक बंदा डैमेज है, आर सी कमांडो काफ़ी ज़्यादा डैमेज है टीम फिफ्टीन। और यहाँ पे हम थोड़े से हाई ग्राउंड देखेंगे, टीम फिफ्टीन यहीं पे है, थोड़ी सी दूर है, काफ़ी दूर है, यानी कि टीम फिफ्टीन का दो बंदे इधर, दो बंदे यहाँ पे दूर है, काफ़ी इनके पास नाइनटीन, टीम नाइनटीन के पास काफ़ी ज़्यादा एडवांसेस था कि टीम फिफ्टीन के दो बंदों को घेर रहे, लेकिन छोटी सी रीच के प्यारी सी रीच से वो वापस बैकअप पे अपने प्लेयर्स के पास जाते हुए, तो टीम फिफ्टीन फिर से री ग्रुप हो चुकी है। टीम नाइनटीन के पास भी आई थिंक उतनी खासी लूट नहीं है और टीम एटीन ऊपर लूट रही है, तो टीम एटीन ट्राइवोसेस स्क्वाड खेली है आई थिंक, हाँ ट्राइवोसेस स्क्वाड है, वही पुरानी टीम, पिछली टीम, और इंगेज हो चुकी है I think team eighteen nineteen का बंदा नॉक हो जाए और ख़त्म भी हो जाएगा। टीम नाइनटीन का एक बंदा गेट से, एम आई सी गेट से बॉय ओपन में पकड़ा उसको और ख़त्म भी कर दिया आई थिंक. टीम फिफ्टीन के बंदे ने इनको पकड़ा और ख़त्म भी कर दिया है। कौन था I think I don't know, पर टीम फिफ्टीन के एक बंदे ने ओपन पकड़ा एमआईसी के एक बंदे को और ख़त्म भी कर दिया। इनके ऊपर जस्ट ऊपर ही टीम एटीन भी है, तो काफ़ी दर्दनाक वाली बात है। और साथ में ही टीम, और मैं बता दूं टीम एट जो है अल अजहर में लूट रही है, टीम फाइव एकदम ऊपर गई है, टीम टू भी बहुत ऊपर गई है, टीम सिक्सटीन भी अपोलो जो पिछली बार जीती थी, और टेम टेन वाटर ट्रीटमेंट के पास। तो यानी कि टीम नाइनटीन और यहाँ पे जो इंगेजमेंट चली है सभी लगभग टीम जोन में है, सिर्फ टीम एट सिक्सटीन और टू और फाइव को छोड़ के लगभग सभी टीमें जोन में हैं। नीचे वाले आइलैंड पे कोई नहीं किया, जैसा कि मैं बोल रहा था, ये नीचे जो जाता है उनके लिए काफ़ी ख़राब बात हो सकती थी, क्योंकि जोन भी नहीं वहाँ पे उतना ऊपर वापस जाना आना बहुत दिक्कत होता है। एटीन, टीम एटीन के लियो ने स्प्रे दिया, एक किल उठाया, सॉरी मैं, और एक नॉक किया है, मतलब कि फिफ्टीन के बंदे नहीं, सॉरी टीम एटीन के एक बंदे लियो ने टीम नाइनटीन के एक बंदे को मारा था और ख़त्म भी किया था। और एक और बंदे डैमेज है, यानी नॉक हो गया है, थ्री, थ्री वर्सेस टू की चांस है, लेकिन अब रिवाइव मिल जाएगा तो अब थ्री वर्सेस थ्री हो चुका है। पास में ही थ्री फिफ्टीन भी है, शायद इन लोगों को पता नहीं थ्री फिफ्टीन पीछे से आ रही है, I think मुझे लग रहा है, sorry sorry three fifteen, three fifteen के पास चलेंगे हम, टीम फिफ्टीन के पास। टीम फिफ्टीन बिल्कुल पीछे से एटीन के पास पहुंच चुकी है I think, हाँ प्लान करके बिल्कुल पीछे से पहुंच चुकी है, क्योंकि इनके पता था यहाँ पे एक टीम मौजूद है, ऊपर से कोई फायर दे रहा था और एक बंदा शायद नॉक हो जाएगा। टीम एटीन का नॉक हो चुका है, डेथ, डेथ एक्स जो है नॉक हो चुका है टीम एटीन का। और अब रश करेंगे क्योंकि अब फोर वर्सेस टू की पोजीशन आ चुकी है, तो अब रश करेंगे फुल अपने पेस के साथ। और एक किल कंफर्म किया Leo, I think Leo knock, Leo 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 I think Leo बचा है कि क्या हुआ है, I don't know. लियो और ये टीम एटीन डेल्टा काफ़ी डैमेज हो चुका है, डेल्टा काफ़ी डैमेज हो चुका है और अभी तीनों बचे हैं, डैमेज हुए थे, यानी कि लियो भी फुल हेल्थ के साथ वापस आ चुका है। टीम एटीन फुल पेस के साथ इन पे नॉक रश कर रही है और टीम एटीन और यहाँ पे I think और ये टीम फिफ्टीन और यहाँ ऑल डेड हो चुकी है। लियो ने शायद मुझे ध्यान नहीं दिया, लियो ने ध्यान नहीं दिया, उसका एक बंदा बिल्कुल उनके सामने टीपीपी ले रहा था, इसने ध्यान नहीं, दूसरे पे फायर देता रहा, जिसकी वजह से रोबस्ट थे I think, दो के लिए यहाँ पे उठा लिए हैं। इनका एक बंदा नॉक होता है एवेंजर, जिसको रिवाइव मिल जाएगा, तो टीम ने पूरे पाँच किल उठा लिए हैं। तो यहाँ पे टीम एटीन जो है, टीम एटीन थी ना Apollo, team team eighteen, team eighteen ख़त्म हो चुकी है। टीम नाइनटीन और टीम फिफ्टीन यहाँ पे बची हुई है। टीम नाइनटीन जो एक बंदा अपना खो के यहाँ पे बची हुई है, थ्री वर्सेस थ्री इनके साथ भी बना हुआ है, नहीं शायद पूरी फुल स्क्वाड है, तो फोर वर्सेस थ्री है यहाँ पे। अब ऊपर से जो जितनी भी टीमें हैं सब जोन में मूव करेंगी और यहाँ पे इंगेज हो टीम सेवनटीन, टीम सेवनटीन इंगेज हुई है किसी से, वहाँ पे चलेंगे हम लोग। टीम सेवनटीन का एक्स वन नॉक हो चुका है और ख़त्म भी हो जाएगा। टीम इलेवन के एक बंदे ने उसको नॉक किया, ख़त्म किया, जो अभी तक फाइट रुकी हुई थी यहाँ पे, अब शायद फाइट लेने के पूरे में टीम सेवनटीन के एक और बंदा खत्म हो जाएगा। इलेवन के पास चलेंगे, I think वहाँ पे वाइपर है, वाइपर नहीं है, दोनों पुश कर रहे हैं वहाँ पे हाइपर सुंदरम फ्लैश एलन के बाद नॉक पड़ा है और यहाँ पे सुंदरम I think ख़त्म हो जाएगी। टीम सेवनटीन पूरी ख़त्म हो चुकी है यहाँ पे। आ, तो ये पूरी फोर चार किल उठा लिए जिसमें से अकेले स्कैम के एस गेमिंग नाइनटीन के तीन किल हैं और वाइपर के एक किल है। टीम सेवनटीन यहाँ पे ख़त्म हो चुकी है। अब यहाँ पे टीम सेवन बची है जो डुओ से स्क्वाड खेल रही है। आराम से यहाँ पे मज़ा ले रही है I think fight लेने उनके पास लूट नहीं थी। अभी तक यहाँ पे जो मैं बोला था कि दोनों टीम तीनों टीम तीन टीम उतरी थी यहाँ पे जो फंसी हुई थी टीम सेवन अभी बची हुई है। टीम सेवनटीन खत्म हो चुकी है। टीम इलेवन ने चार किल उनके उठा चुके हैं। कोई किल नहीं उठा पाई यहाँ से टीम सेवनटीन। अब चलते हैं दूसरे के पास। I think कोई और इंगेज हुआ है कि नहीं। टीम सेवन को देख लेते हैं। टीम सेवन के पास क्या लूट है अभी तक? अभी भी जीरो किल है लेकिन ए के एम है। लेवल वन की लूट हो चुकी है। लेवल टू का वेस्ट है। एक ग्रेनेड करना ग्रेनेड करेंगे। ग्रेनेड थोड़ा सा हल्का सा लेफ़्ट में हो गया ज़्यादा, लेकिन डुओ से यहाँ पे भी बना हुआ है। अभी टीम सिक्सटीन जोन में मूव कर चुकी है। टीम टू भी जोन में मूव कर रही है। Team two I think engage हुई है क्या किसी से? आ, चलेंगे वहाँ पे हम। आ, नहीं टीम टू इंगेज नहीं हुई है। आ, और यहाँ पे टीम फाइव भी जोन में मूव कर रही है टीम एट भी जोन में मूव कर रही है टीम नाइनटीन फिफ्टीन अभी भी वहाँ पे बनी हुई है टीम ट्वेंटी वन अकेले एल्पोजो में बैठी हुई है अपने वहाँ पे राज जमाई हुई है। टीम नाइनटीन और टीम फिफ्टीन के पास चलेंगे हम लोग वहाँ पे देखा I think fight हो चुकी है उनके बीच में। टीम नाइनटीन का एक बंदा सॉरी सॉरी टीम नाइनटीन का एक बंदा डैमेज भी है काफ़ी डैमेज है। टीम नाइनटीन का आरसी कमांडो लिटरली एक एचपी से बचा नॉक होने से। तो यहाँ पे इंगेज हो चुके हैं टीम नाइनटीन और टीम फिफ्टीन टीम फिफ्टीन के पास हाई ग्राउंड का एडवांटेज है I think हाँ टीम फिफ्टीन के पास हाई ग्राउंड का एडवांटेज है। साथ में इनके पास पाँच किल हैं तो मतलब फाइट हो चुकी है और अच्छे खासे किल के साथ कॉन्फिडेंस भी इनका है इनके पास। और टीम नाइनटीन जो है शुरू से अभी तक डिफेंसिव पॉइंट से खेली है क्योंकि इनका एक बंदा लूज़ हो चुका है, साथ में किसी को नॉक भी नहीं किया मतलब तो डिफेंसिव पॉइंट से खेली है तो उनकी कॉन्फिडेंस लो ज़रूर होगा, लेकिन टीम फिफ्टीन अपने फुल पेस के साथ उन पर रश करने की कोशिश करेगी। लेकिन I think team nineteen यहाँ से निकलने की कोशिश कर रही है। फिर से I think team nineteen damage हुआ है टीम फिफ्टीन से, किसी के प्लेयर से इंगेज हो चुके हैं, टीम फिफ्टीन दूसरे प्लेयर पे चलेंगे। और I think इस, इस कारण से थ्री एक्स के साथ टीम नाइनटीन के स्वामी पे डैमेज और आरसी कमांडो में फायर दिया, आरसी आरसी कमांडो को नॉक कर पाते हैं कि नहीं? थोड़ा सा स्प्रे वाइडर था, थोड़ा सा स्प्रे वाइडर था, अगर लेट की स्प्रे करते तो शायद वो बंदा नॉक हो सकता था। पर टीम नाइनटीन हमको, मुझे जहाँ तक लग रहा है यहाँ से निकलने की कोशिश कर रही है। टीम फिफ्टीन हाई ग्राउंड से हम फ़ायदा ले रही है, लेकिन अभी तक नॉक नहीं कर पाए, जिसकी रश नहीं कर पाए। ऊपर की तरफ मैं बता दूँ कि हर एज पे एक टीम बैठी हुई है। टीम ट्वेंटी कोबेरिया कोबेरिया की तरफ बैठी हुई है। उनके दो प्लेयर जोन में हैं, दो प्लेयर अभी भी बाहर हैं, लेकिन पूरी एज टू एज जोन काफ़ी प्लेयर्स बचे हुए हैं। टीम एट की टीम एट पूरी ग्रेवयार्ड के ऊपर जो है मार्टिन सेंट मार्टिन के बगल में वहाँ बैठी है। अपोलो I think drop लूट रहे हैं और देखते हैं ड्रॉप में क्या क्या आया है।
डैमेज है अपोलो अपोलो किसी से इंगेज हो टीम टेन से इंगेज हो बाबा रोनी की जो टीम थी पिछली बार काफ़ी अच्छा खेली थी। अपोलो रेगा अपोलो रेगा डैमेज है नॉक है आई मीन और और रश कर रहे हैं पूरा। बाबा रोनी तो अपने फुल फोर्स के साथ रश कर रहे हैं, यहाँ पे प्लेयर मंगाया गया था अपोलो की टीम से आई थिंक और फुल पे फुल फुल प्लेस पेस के साथ रश कर रही है टीम टेन और एक बंदा डाउन हो चुका है एच ओ एच वैनम ने, और एक और और एक और बंदा डाउन हो चुका है। और यहाँ पे I think two versus four की या टू वर्सेस थ्री की चांसेस एक और बंदा डाउन हो चुका है टीम बाबा रोनी खत्म हो चुके हैं। पैंथर पैंथर को देखेंगे और यहाँ पे एक और बंदा और ये ऑल डेड अपोलो ने फिर से ऑल डेड कर दिया। काफ़ी अच्छा रिट्रीव किया, एक प्लेयर खो ज़रूर दिए चार किल के साथ यहाँ मैच में बने हुए हैं। लिटरली एक एचपी था लिटरली एक एचपी था। अगर ये अगर एक गोली भी कनेक्ट हो जाती तो ये अपोलो टीम यहीं पे ख़त्म हो जाती। तो फिर टीम टेन ने काफ़ी अच्छा फाइट लिया, थोड़ी सी मिसलीड की वजह से यहाँ पे ख़त्म ज़रूर हो गए, पर लिटरली एक एचपी से बचे हैं अपोलो रेज को। अपोलो रेज ने क्या रश क्या ही मारा है, मैंने इनके वी पॉइंट से देख नहीं पाया, लेकिन क्या ही अद्भुत था ये सीन। एक एचपी से ख़त्म किया है पूरी टीम टेन को, एक प्लेयर ज़रूर अपना खो दिया है। अपोलो सूप जो पिछली बार काफ़ी अच्छा खेले थे, लेकिन अब तीन प्लेयर से सीमित रह चुकी है, चार किल्स उठा चुकी है ज़रूर। अब हमारे पास forty play forty four players alive रह चुके हैं। टीम नाइनटीन और टीम नाइनटीन के पास चलेंगे हम, क्योंकि टीम नाइनटीन का एक और बंदा खत्म हो चुका है, दो किल उठा ज़रूर चुके हैं। सौमिक बचे हैं टीम फिफ्टीन और टीम नाइनटीन के बीच में, तभी से इंगेजमेंट इंगेज चल रहे थे इनके बीच में। रिट्रीव कभी बैकअप ले रहे थे, कभी हट रहे थे और फिर से लगता है सौमिक नॉक हो जाएँगे। ओपन से बिल्कुल घूमने की कोशिश की टीम फिफ्टीन ने ओपन में पकड़ा और ख़त्म कर दिया है। अब अकेला बंदा इनका बचा आरसी कमांडो, टीम फिफ्टीन पर रश करेगी क्या? और ये थोड़ी सी लिटरली डैमेज दिया ज़रूर है टीम फिफ्टीन के प्लेयर को, या फिर वो गिर के डैमेज हुए हैं। लेकिन टीम फिफ्टीन अपने फुल बंदों के साथ रश कर रही है। अब यहाँ पे टीम फिफ्टीन के परस्पेक्टिव से देख लेते हैं। एवेंजर है एवेंजर के बिल्कुल पास हैं, थोड़ा सा हील कर रहे हैं, लेकिन अब फुल मूड है इन पर रश करने का, क्योंकि सोलो वर्सेस स्क्वाड की सिचुएशन आ चुकी है। एवेंजर रश कर रहे हैं यहाँ पे, नेट वेट जो भी है फेंका जा रहा है, बम बादल और नॉक कर दिया गया है टीम। और यहाँ पे I think team fifteen team fifteen इसको रिवाइव मिल रहा है, अब वो ख़त्म हो चुका है। यहाँ पे पूरी आई थिंक दो दो चार तीन सात आठ किल्स के साथ मैच में बनी हुई टीम फिफ्टीन। और यहाँ पे तब से जो चल रहा था इनके बीच में टीम फिफ्टीन और आई थिंक टीम नाइनटीन थी, हाँ टीम नाइनटीन थी।
टीम नाइनटीन थी, टीम नाइनटीन ने दो किल के साथ इस मैच में अलविदा कहा। अब सभी टीम जो है जोन में मूव करी, टीम ट्वेंटी वन पहले से एल्पेजो पे बैठी हुई है, टीम ट्वेंटी भी जोन में है, टीम ट्वेंटी टू भी जोन में है। अपोलो अभी जो टीम टेन से फाइट लेके अपना एक प्लेयर लूज़ के बाद जोन में बढ़ रही है। और आई थिंक टीम सिक्सटीन और टीम ट्वेंटी टू बिल्कुल पास में, तो वहाँ पे फाइट होने की पूरी चांसेस हैं, तो वहाँ पे चलेंगे हम। बिल्कुल पास से ही मूव कर रहे हैं। अपोलो मैक की तरफ देखेंगे, यहाँ पे बिल्कुल टीम टू, टीम टू इनसे थोड़ी सी दूर चली गई है टीम टू, लेकिन बिल्कुल पास ही यहाँ पे इंगेज हो चुके हैं। Four versus three try four try versus squad की सिचुएशन आ चुकी है और यहाँ पे इंगेज आई थिंक हो रहे हैं, इंगेज हो रही है, फाइट लेने की पूरे मूड में है। और सिक्सटीन, टीम सिक्सटीन का एक बंदा मार दिया गया आई थिंक, आई थिंक नहीं, नहीं, नहीं ऐसा कुछ नहीं है, लूट रहे थे कुछ, लेकिन इन्हें शायद पता नहीं है यहीं पे टीम सिक्सटीन भी है कि क्या है, इन्होंने गलत जज किया। लेकिन अब टीम सिक्सटीन बिल्कुल अपर पार्ट से मूव कर रही है, जोन में मूव करने की कोशिश कर रही है, क्योंकि इनको पता था यहाँ पे टीम टू है वही फुल है, तो फाइट लेना जोन के बाहर कोई अच्छी बात नहीं है। तो जोन में मूव करेंगे, बिल्कुल ऊपर से मूव करेंगे, तो काफ़ी सेफ भी मुझे लग रहा है, क्योंकि ऊपर कोई है नहीं, ला कुबेरिया की तरफ से कुछ है भी नहीं, ऊपर कोई है नहीं, तो सेफ मूव कर रहे हैं। काफ़ी अच्छा जोन रीडिंग मैं कहूँगा अपोलो टीम की तरफ से। टीम निखिल के पास, सॉरी ओजी टीम के पास अभी भी कोई किल नहीं है, लेकिन अच्छी बात यह है कि अच्छी खासी लूट है इनके पास और चार बंदे भी पूरे अलाइव हैं। टीम इलेवन सबसे बाहर है जोन से, जोन में मूव करने की कोशिश कर रही है। देखते हैं इनके पास व्हीकल है कि नहीं, पाँच किल इनके पास भी हैं। व्हीकल मिल गई है इन्हें अब ये। और यहाँ पे टीम सेवन से इंगेज हो चुके हैं अभी तक, और टीम सेवन के एक बंदे नॉक कर दिया है, और टीम सेवन का, और ये all dead, team seven all dead. थोड़ी सी फाइट ही कवर कर पाया मैं, पर टीम सेवन ऑल डेड हो चुकी है। टीम इलेवन ने फिर से छः किल। टीम अभी भी स्कैम वाइपर जो है नॉक है, देख रहे हैं उठ रिवाइव मिल जाएगा, जोन में जा पाते हैं कि नहीं। अभी भी यहाँ पे जो तीन टीमें उतरी थी, अ, अभी अभी यहाँ टीम सेवन और टीम इलेवन और सेवनटीन थी। टीम इलेवन ने दोनों टीम सेवन और सेवनटीन मतलब छः प्लेयर्स यहाँ से ख़त्म किए। गेमिंग के चार किल्स। और टीम ट्वेंटी थ्री के पास चलेंगे, वहाँ इंगेज हो चुकी है किसी से दो, दो बंदे इनके। अ, किसी से किससे इंगेज हुए हैं, टीम वन से शायद इंगेज हो चुके हैं। टीम वन के भी देख लेते हैं। टीम वन के पास भी पाँच किल्स हैं, काफ़ी अच्छी। टीम वन और टीम ट्वेंटी थ्री इंगेज हो चुके हैं। तो और जोन काफ़ी, जोन में सिर्फ दो टीम्स बैठी हुई हैं, टीम ट्वेंटी और टीम ट्वेंटी वन, तो उनमें भी फाइट होने की पूरी चांसेस है। लेकिन अब मुझे लग रहा है जितनी भी टीम बाहर है सभी जोन में मूव करेंगे, क्योंकि कोई नहीं चाहता कि वो जोन के बाहर जोन से मरे। टीम रोजेश सारुल के ऊपर डैमेज दिया जा रहा है, रोजेश सारुल डैमेज है। रोजेश सारुल को हम देखते हैं, डैमेज आई थिंक गाड़ी निकालने की कोशिश है, यहाँ से जाने की कोशिश, क्योंकि जोन इतना दूर है कि जोन में फाइट लेने से कोई फ़ायदा नहीं है। टीम ट्वेंटी और टीम ट्वेंटी वन इंगेज हो सकती है, वहाँ चल के देखते हैं। फायर देते हुए यहाँ पे गाड़ी, आई थिंक गाड़ी बहुत ज़्यादा डैमेज हो चुकी है।
धुआं आ चुका है इसमें से। अब इनके पास टीम ट्वेंटी थ्री पूरे मूड में है कि फाइट लें, जाने नहीं देना चाहती है। थी उनके पास व्हीकल नहीं है, इसलिए जैसे जाने नहीं देना चाहती है। और कैकरोट आई थिंक कैकरोट नॉक है, कैकरोट नॉक है आई थिंक, हाँ कैकरोट नॉक है। टीम ट्वेंटी थ्री के एक प्लेयर ने कैकरोट को नॉक कर दिया है। अब कैकरोट को बचाती कि नहीं उनकी टीम, अब ये टीम ट्वेंटी थ्री को किल कंफर्म हो पाता है कि नहीं। रोजेश सार उनके पास आई थिंक आ ज़रूर रहे हैं बचाने, हाँ आ ज़रूर है। साइको सैंकी उनके पास है, बचा पाते हैं कि नहीं देखने को मिलेगा। पाँच किल उठा चुकी है ज़रूर ये टीम। कैकरोट नॉक हो चुका था। अब टीम ट्वेंटी थ्री देखते हैं क्या उनके है, वो रश कर रहे हैं कि नहीं, मूव करेंगे क्या करेंगे। ज़ीरो किल है इनके पास अभी भी। ऑप्टिक की तीन बंदे थे, अभी इनका एक बंदा ख़त्म हो चुका है, I don't know where, पर एक टीम इनका बंदा ख़त्म हो चुका है। आई थिंक ये मूव कर रहे हैं, ये भी जोन में मूव कर रहे हैं क्योंकि अब जोन में सिर्फ एक मिनट बाकी है और इनके पास व्हीकल नहीं है। तो टीम ट्वेंटी वन और टीम ट्वेंटी टीम ट्वेंटी वन और टीम ट्वेंटी बिल्कुल पास पास ही है, बिल्कुल आमने सामने है, इंगेज होने की पूरी चांसेस और फाइट हो रही है। टीम ट्वेंटी का राजेश सनी एक शॉट देते हुए कान नाइन्टी एट से आई थिंक दो आई मुझे लगा नहीं कि हिट किया है और डैमेज ज़रूर हुए हैं। और, और राजेश हनी ने डीओडी माफिया को नॉक कर दिया, टीम ट्वेंटी वन के एक बंदे को नॉक कर दिया राजेश हनी ने। डीओडी माफिया जो नॉक पड़े हैं, यहाँ पे नॉक पड़े हैं, इनको रिवाइव मिल जाएगा। जीरो किल्स है दोनों टीम के पास, team twenty team twenty one दोनों के पास जीरो जीरो किल्स है। तो और ये दोनों जोन में है तो इनकी फ़ाइट होनी तो लाजमी सी बात है। अब टीम ट्वेंटी थ्री और आई थिंक टीम वन भी वहाँ इंगेज हो रही है, लेकिन यहाँ पे काफ़ी अच्छी फोर वर्सेस फोर की फ़ाइट हो रही है जोन में, तो हम यहाँ ज़रूर देखेंगे। और फिर से काफ़ी अच्छी स्नाइपिंग आई थिंक हनी कर रहे हैं, दो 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 बार एक डीओडी माफिया को नॉक किया। अब इसके बाद आई थिंक ओल्ड या लर्न ओपी थे उनको भी नॉक किया। तो यहाँ पे घर होल्ड करके, अपार्टमेंट होल्ड करके फाइट हो रही है टीम ट्वेंटी थ्री और टीम फिफ्टीन और टीम वन, वहीं पे चलेंगे हम। टीम फिफ्टीन और टीम थ्री और टीम ट्वेंटी थ्री, वहाँ सब लगभग दो तीन टीम है। टीम फिफ्टीन जोन में मूव कर रही है। टीम फिफ्टीन का एक प्लेयर क्या कर रहा है वहाँ पे? टीम फिफ्टीन का अकेला प्लेयर है यहाँ पे, टीम वन से इंगेज हो सकता है। डी एम एस टी रिबस्ट नाम है इनका, डी एम सी रिबस्ट, ये इंगेज हो गए हैं प्लेयर टीम वन से। टीम वन इन पर रश कर रही है आई थिंक, और कैकरोट को रिवाइव मिल गया था, बच गया था, लेकिन जोन में अभी भी टीम फंसी हुई है। आई थिंक ये जोन में ही चली जाएगी। टीम ट्वेंटी थ्री पैदल ही जोन में निकल गई थी और बच भी जाएगी। तो टीम इलेवन भी जोन में मूव कर रही है। लगभग सभी टीमें जोन में आ चुकी हैं, लेकिन टीम वन जो है टीम फिफ्टीन के अकेले बंदे को यहाँ पे रश कर रहे हैं कि नहीं, मुझे क्या समझ नहीं आ रहा है।
सभी लोग जोन में भाग रहे हैं यहाँ पे टीम एक किल यहाँ से निकाल सकते हैं, लेकिन एम एच बर्लिन जो है अभी भी डी एम एस सी के एक बंदे पे छेड़ने की पूरी कोशिश परेशान कर रहे हैं कि कैसे भी एक किल निकल जाए, क्योंकि ये स्काउट कर लें, लेकिन इनकी टीम चाहती है कि जोन में जाए, मूव करें। और I think ये बर्लिन यहाँ पे रुक के इनका किल निकालने की कोशिश करेंगे, ऐसा मुझे लग रहा है, या फिर ये भी जोन में मूव करेंगे, कुछ समय बाद देखने को मिल जाएगा। I think ये भी जोन में मूव कर रहे हैं, तो फाइनली जोन में मूव कर रहे हैं। तो एक टीम फिफ्टीन का एक बंदा जोन में ही था, फंस गया था I think D M S C रीबस्ट, और ये जोन में ही फंस गया। I think तीन किल निकाला था इन्होंने, तीन दो पाँच एक छः किल टीम फिफ्टीन ने निकाल चुकी है, लेकिन जोन में फंसने की वजह से। और ये I think team twenty one और टीम ट्वेंटी अभी भी इंगेज नहीं हुई, टीम फाइव भी जोन में बैठ चुकी है। एवेंजर किस पे फायर दे रहे हैं, दिक्कत क्या है भाई। और ये गाड़ी आ रही है, I think scope scope खोल के ही दे रहे हैं, लेकिन आ रही है। और ये टीम इलेवन है I think, नहीं टीम वन है, टीम वन है। और ये टीम वन पे स्प्रे देते हुए एम फोर का फोर एक्स के साथ ही स्प्रे था, I think damage भी हुआ है बंदा। और फिर से लेट के स्प्रे देंगे यहाँ पे। और यहाँ पे सभी बंदे आखिर सभी बंदे यहाँ पे साइको सैंकी रोजेश शारुल दो बंदे नॉक हो चुके हैं। और ये टीम वन ख़त्म, फिनिश। ओ भाई लिटरली ओपी यार, क्या स्प्रे था भाई, क्या स्प्रे था, फ़ैन कर दिया भाई तूने फ़ैन। टीम फिफ्टीन के अकेले बंदे ने, दो बंदों ने पूरी एक कार पे स्प्रे दिया भाई, मतलब मैं क्या बोलूं। टीम वन पूरी की पूरी ख़त्म हो चुकी है वहीं पे भाई, तुमने तो यार तहलका ही मचा दिया। टीम वन यहाँ पे जा चुकी है पूरे छः किल के साथ। टीम फिफ्टीन के अकेले दो बंदों ने ख़त्म किया उनको। यहाँ पे टीम एट और टीम ट्वेंटी थ्री इंगेज हो चुकी है, आई को रिवाइव मिल चुका है। और दोनों टीम के पास देख ले, टीम एट के पास जीरो किल्स है और यहाँ टीम एट और टीम ट्वेंटी थ्री इंगेज हो चुकी है। टीम एट के जीरो किल इनके पास भी दूसरे बंदे के साथ गर्ग के हिसाब से गर्ग आगे हैं। और इनका एक बंदा ब्रिस्टल जो है नॉक हो चुका है। टीम ट्वेंटी थ्री का एक बंदा बिल्कुल सामने ही है। और ऑप्टिक के ऊपर फायर हुआ है टीम ट्वेंटी थ्री के, वही ये दोनों बंदे हैं जिनको टीम वन पे भी परेशान किया था। और टीम एट के टू डुओ वर्सेस स्क्वाड की सिचुएशन में भी पूरे नाको चने नाको तले चना दबाने की पूरी दबाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं टीम ट्वेंटी थ्री के प्लेयर्स। ओ यार ये क्या नोटिंग किया, हम वहीं चलेंगे टीम ट्वेंटी थ्री के पास, एक किल हो चुकी है इनके। I think flank किया इन्होंने और फोर एक्स, और इसको ओपन इनको ओपन में पकड़ लिया गया है और डैमेज दिया टीम ट्वेंटी थ्री का दूसरे बंदे से देखते हैं, एक किल है इसके पास। और ये एक और बंदे को नॉक कर दिया है, फोर्स आइकॉनिक ने एक बंदे को नॉक कर दिया, एक और बंदे ओपन पकड़ लिया, उसको उसको भी नॉक कर दिया, इस घर को भी नॉक कर दिया। काफ़ी अच्छा ए के के साथ रेड डॉट लगा के काफ़ी अच्छा स्प्रे देते हुए दो बंदे नॉक कर दिए हैं। और अमन भी डैमेज है और ये नॉक हो जाएगा, नॉक हो जाएगा। अमन के थ्रू स्प्रे मिला और ये नॉक और एक फिनिश भी हो जाएगा। ब्रिस्टल इनको ख़त्म किया। और team twenty three I think all dead हो चुकी है।
तो आईएस अभी भी जोन में है, देखते हैं रिवाइव दे रहे हैं। अब मुझे लग रहा था इन्हें जोन में मूव करना चाहिए तो बंदों को छोड़ना चाहिए था। गाड़ी है कि नहीं इनके पास I don't know पर पूरी दो किल के साथ इन्होंने मूव करना का टॉम प्लेज गाड़ी है लेकिन <laughs> लिटरली बहुत ज़्यादा डैमेज है। दो किल है इनके पास, देखते हैं जोन में एक और गाड़ी है इनके पास, जोन में मूव करने की कोशिश करेंगे। I think I didn't think कि ये जोन में पहुँच पाएँगे कि नहीं। ब्रिस्टल नॉक हो चुका है, अब जोन में पहुँचना इनका थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है मुझे। एक और बंदा नॉक हो चुका है प्ले जोन से, गर्ग बचा है सिर्फ। गर्ग आई थिंक ये भी जोन से ख़त्म लिटरली। और ये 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 भाई कितना मेहनत करेगा, कितना मेहनत करेगा, कितना मेहनत करेगा। चलो टीम एट प्ले जोन से ही ख़त्म हो चुकी है, टीम ट्वेंटी से फाइट लेके बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। अब दूसरे दूसरे के पास चलेंगे और ये प्ले जोन से ही चार प्लेयर ख़त्म हो चुके हैं। आई थिंक टीम इलेवन किससे इंगेज हुई है? टीम फिफ्टीन से इंगेज हुई है। हाँ, टीम इलेवन टीम फिफ्टीन से एवेंजर भाई जिन्होंने और काफ़ी अच्छा स्प्रे दिया। एवेंजर ने सेजल को नॉक किया है और इनका किल कोई कंफर्म कर रहा है और स्कैम के एक बंदे ने ख़त्म कर दिया। अकेले बचे हैं नाइन किल के साथ स्कैम एस के गेम एस के गेमिंग नाइनटीन अकेले बचे हैं और ये फंसे हुए हैं। आई थिंक यहाँ पे टीम ट्वेंटी भी है, टीम फिफ्टीन ख़त्म हो चुकी है। आई थिंक टीम फिफ्टीन ख़त्म हो चुकी है तो काफ़ी अच्छा फाइट लेने के बाद यहाँ पे इलेवन टीम इलेवन से पिटने के बाद ख़त्म हो चुकी है। अब हमारे पास सेवनटीन प्लेयर्स अलाइव हैं। ओ सेट सेवनटीन प्लेयर अलाइव हैं। Team five twenty team twenty team sixteen और टू बिल्कुल पास में है, वहाँ पे चलेंगे, वहाँ फाइट हो सकती है टीम सिक्सटीन का। टीम सिक्सटीन तीन प्लेयर के साथ है। टीम टेन से फाइट लेने के बाद एक प्लेयर अपना लूज़ किया था। टीम सिक्सटीन और टीम ट्वेंटी टू और ये क्या हुआ, क्या हुआ यहाँ पे टीम सिक्सटीन अपोलो मैक को देखेंगे। इन पे एम फोर से स्प्रे दिया, थोड़ी सी डैमेज हुई और ये पे नॉक हिप फायर देते हुए टीम टू का एक बंदा नॉक कर दिया है अपोलो मैक ने। और यहाँ पे इनका टीम टू से इंगेज चल रहा है जिसमें team two I think all dead हो चुकी है, टीम टू ऑल डेड हो गई है। और यहाँ पे team twenty two, team sixteen और team five, team twenty team eleven का अकेला बंदा है इसकी गेमिंग मूव कर रहा है। अब चलेंगे यहाँ पे टीम ट्वेंटी के पास, टीम ट्वेंटी किसी से इंगेज हो रही है, आई डोंट थिंक किससे, मुझे नहीं पता। अब जीरो किल के साथ है राजेश विशाल, टीम सिक्सटीन से इंगेज हो रही है और वो जोन में मूव कर रहे हैं पर उनको मूव करने नहीं नहीं दिया जाएगा आई थिंक. और राजेश हनी को देखेंगे हम, कार नाइन्टी एट विथ एट एक्स और टीम सिक्सटीन काफ़ी अच्छे पिछली बार इन्होंने जीता था। और जीरो किल के साथ है टीम ट्वेंटी मैच बनी हुई है। अभी तक जोन का फ़ायदा उठा रहा है, जोन इनके फेवर में बनता रहा है। Team twenty, team sixteen, team twenty two और टीम फाइव, जिसमें टीम ट्वेंटी टू सबसे अलग है, टीम इलेवन का अकेले बंदा बचा है। लेवी, लेवी को देखेंगे, लेवी हाँ तो पूरी की पूरी ध्यान इनकी और यहाँ पे फ्लेयर मंगाया था, पूरी का पूरा ध्यान टीम सिक्सटीन पे है क्योंकि इनकी फाइट टीम सिक्सटीन से ही हो सकती है।
Team five team five engage हो चुकी है किसी से, टीम फाइव किसी इंगेज हो रही है, हम टीम फाइव को एक किल के साथ। टीम फाइव भी सिक्सटीन से इंगेज हो चुकी है। Team five ace ace loser जो है नॉक हो चुका है I think ace Lucifer ace Lucifer team twenty के बंदे से नॉक हुआ है I think mini attack से जो मार रहा था बंदा नॉक हुआ है। अब उसको रिवाइव तो मिल जाएगा, पर देखते हैं टीम ट्वेंटी रश करती है कि नहीं। यहाँ पे अपना फ्लेयर लूटेंगे। जोन जो है किसी के फेवर में नहीं है, मैं बोल दूँ जोन किसी के फेवर में, लिटरली किसी के फेवर में। टीम फाइव बिल्कुल पास में है, टीम ट्वेंटी टू तो बिल्कुल सेफ आई थिंक मूव कर जाएगी, टीम सिक्सटीन भी सेफ मूव कर जाएगी। और टीम ट्वेंटी और टीम ट्वेंटी फाइव में ज़्यादा ज़्यादा आई थिंक इंगेज हो जाएगा, या फिर अगर ये जल्दी ही मूव करे तो। राजेश हनी है, फाइव फायर दे रहे हैं और ये लिटरली एक बंदा नॉक कर चुका है। टीम राजेश विशाल ने डायरेक्ट रश किया, राजेश विशाल राजेश विशाल बिल्कुल पास में रश कर दिया है इन्होंने अकेले। एक बंदा इनका नॉक है, लूसीफायर एस इसका एक बंदा नॉक है और पीछे से लूसीफायर ने स्प्रे देते हुए लूसीफायर का एक बंदा नॉक हो चुका है और लूसीफायर में नॉक हो जाए। और यहाँ पे टीम फाइव आई थिंक ख़त्म, टीम फाइव ऑलरेडी हो चुकी है। दो बंदे इनके भी नॉक हैं, एक राजेश हनी और राजेश विंसी ओपी, दोनों को रिवाइव मिल जाएगा। और जोन में जाने के लिए जोन शुरू हो चुका है और टीम सिक्सटीन टीम ट्वेंटी टू किसी से इंगेज हो चुकी है। टीम ट्वेंटी टू के पास चलेंगे, टीम ट्वेंटी टू दो बंदे टीम इलेवन से इंगेज हो चुके हैं और टीम ट्वेंटी टू ने टीम इलेवन के एक बंदे ने एक फिर किसी को टीम ट्वेंटी का टू के गेम ख़राब किया, एक बंदे को पूरे लिटरली खाने के बाद अब खुद अपना किल दिया है। तो टीम ट्वेंटी टीम इलेवन ने काफ़ी टीम का गेम ख़राब किया। टीम टीम ट्वेंटी टू और टीम सिक्सटीन का बिल्कुल सामने और ये स्प्रे दिया। ओ भाई स्कैम हो गया यार, ये तो गैंग रेप हुआ भाई, गैंग रेप मतलब क्या बोले। तो अब दो टीमें बची हैं, ट्राई वर्सेस स्क्वाड की सिचुएशन, टीम सिक्सटीन और टीम ट्वेंटी टीम ट्वेंटी बची है। टीम सिक्सटीन ने एट किल्स उठाए हैं और टीम ट्वेंटी ने पूरे चार किल्स उठाए हैं। पर भाई अभी एक टीम ट्वेंटी टू के साथ बंदे के साथ जो हुआ भाई पूरा गैंग बैंग हो गया। अब टीम सिक्सटीन तीन बंदों के साथ और टीम और टीम सिक्सटीन का एक बंदा नॉक हो चुका है, लेवी ने नॉक किया और अपोलो मैक पे स्प्रे देते हुए राजेश हनी और अब राजेश विशाल ने अपोलो मैक अब यहाँ पे trio versus solo versus trio का सिचुएशन हो चुका है। आई थिंक उसको रिवाइव दे रहे हैं राजेश हनी, फुल एकदम सीधा रश कर दिया और यहाँ पे फायर देते हुए और ये और कमाल का है, लिटरली पहले ही स्काउट किया था फिर भी नहीं मार पाया और राजेश हनी नॉक हो चुका है और यहाँ पे अपोलो मैक ख़त्म। अपोलो थे, अपोलो यहाँ इस बार सेकंड आई है और फिर से राजेश की टीम जो थे ROG ESPORT ने जीता है। ROG ESPORT इस बार सात किल के साथ चिकन डिनर की है। अपोलो मैक ने फिर से आवाज़ कम करता हूँ आई थिंक.
और यहाँ पे रॉजिश ROG ESPORTS ने इस मैच को जीता है, साथ में सात किल्स उठाए हैं। अपोलो ने इस बार, अपोलो इस बार सेकंड आई है, काफ़ी अच्छा गेम खेला इस बार भी, एक बंदे का गैंग बैंग किया। <laughs> सॉरी इसके लिए। इन्होंने भी आठ किल्स उठाए हैं और थर्ड पे आई है team twenty two I think ये थी जिसका भी गैंग बैंग हुआ था, एक बंदे का एक किल उठाया इसने भी। डुओ से स्क्वाड खेली थी, काफ़ी अच्छा गेम खेला, काफ़ी अच्छा जोन रीडिंग करके आई थी, पर बाद में स्कैम हो गया इनके साथ। और स्कैम ने भी चार किल्स, चार चार, दस, चौदह किल्स भाई अकेले। स्कैम के एस गेमिंग नाइनटीन ने अकेले दस किल्स उठाए हैं, तो काफ़ी अच्छा गेम खेला भाई ने। और एस ने एक किल उठाया है जो अभी ROG ESPORTS से पिटी थी। और team six O G zero kills और लेफ़्ट क्या नाम है डीएमसी एवेंजर, हाँ एवेंजर जिसने टीम वन को काफ़ी तगड़ी बुरी तरीके से दो बंदों ने स्प्रे करके मारा था। दो पाँच सात और तीन दस तेरह किल्स उठाए हैं। आईएस ने दो किल उठाए हैं। एमआईसी के बंदों एमआईसी टीम नाइन रैंक पे आई है ज़ीरो किल्स और टेंथ पे ऑप्टिक, हाँ ऑप्टिक भी काफ़ी अच्छा खेली थी जो टीम ट्वेंटी थ्री थी, जो दो बंदों ने परेशान कर रखा था बहुत सारी टीम, एक किल उन्होंने भी उठाया है। और ये जो एक नंबर पे थी जो टीम इलेवेंथ रैंक आई है, इसने भी दो तीन पाँच और एक छः किल्स उठाए हैं।